स्वागत है आप सभी का mygadgetexperience में। दोस्तों, मार्केट में soundbar वाले 5.1 channel home theatre system बीस हजार रुपए के प्राइस रेंज में बहुत सारे उपलब्ध हैं, जिनमें से Motorola AmphisoundX 200 वाट इकलौता fully wireless home theatre system है। दूसरी तरफ वायर वाले 5.1 channel home theatre system में Sony HT-S20R का भी परफॉर्मेंस बहुत बढ़िया है। इस वीडियो में इन्हीं दोनों home theatre system Motorola AmphisoundX 200 watt और Sony HT-S20R का कंपैरिजन करेंगे और देखेंगे कि दोनों की build quality, sound quality और connectivity में क्या अंतर है। इन दोनों home theatre system का फुल लेंथ रिव्यू वीडियो इसी channel में उपलब्ध है, चाहे तो वे दोनों वीडियो देख सकते हैं। दोनों का लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। दोनों home theatre system इस तरह के बॉक्स में मिला है। लेफ्ट में मोटोरोला और राइट में सोनी। मोटोरोला सीधे लंबे बॉक्स में आता है और सोनी एल शेप बॉक्स में आता है। मोटोरोला का बॉक्स वजन में बहुत भारी है, करीब 14 किलोग्राम, जबकि सोनी का बॉक्स भी काफी भारी है, करीब 13 किलोग्राम। ज्यादा वजन बेहतर build quality को इंडिकेट करता है। अब दोनों के बॉक्स को ओपन करते हैं और सारे यूनिट्स को बाहर निकाल लेते हैं। इन दोनों के सिमिलर यूनिट्स को बारी-बारी से कंपैरिजन करेंगे। तो सबसे पहले इनके soundbar यूनिट को लेते हैं। सामने मोटोरोला का soundbar है और पीछे सोनी का soundbar. दिखने में और उठाने में दोनों की build quality अच्छी है और फिनिशिंग भी बहुत अच्छी है। मोटोरोला का soundbar ज्यादा प्रीमियम क्वालिटी का है। दोनों ब्लैक कलर के बॉडी के साथ आता है और साइज तो मोटोरोला के soundbar की बड़ी है। लंबाई, चौड़ाई, ऊंचाई हर डायमेंशन में मोटोरोला के सामने सोनी का soundbar काफी छोटा है। Motorola soundbar की लंबाई 3 फीट है, वहीं सोनी का soundbar 2.5 फीट का है। ज्यादा लंबा soundbar बेहतर स्टीरियो इफेक्ट देता है। मोटोरोला के soundbar में सामने मेटल की जाली, टॉप में glass material, main body wooden board जैसे हैवी मटेरियल का यूज किया गया है, इसलिए इसका वजन ज्यादा है। सोनी के soundbar का वजन काफी कम है। इसमें मेन बॉडी प्लास्टिक की है और सामने मेटल की जाली है। Motorola soundbar में 6 स्पीकर ड्राइवर लगे हैं। सोनी के soundbar में 3 स्पीकर ड्राइवर हैं। दोनों soundbar को वॉल माउंट कर सकते हैं। इसके लिए मोटोरोला में दिए मेटल के ब्रैकेट मजबूत है। मोटोरोला का soundbar wireless है, इसलिए इसमें सिर्फ पावर के लिए केबल दिए हैं। सोनी के soundbar में ऑडियो सिग्नल और पावर के लिए 10 फीट कलर कॉम्बिनेशन वाले केबल दिए हैं जो subwoofer से कनेक्ट होती है। दोनों home theatre system के subwoofer का डिजाइन बिल्कुल अलग है। आप देख पा रहे हैं डिजाइन और लुक्स में कितना अंतर है। मोटोरोला का subwoofer साइज में काफी बड़ा है। दोनों की build quality काफी प्रीमियम है। मेन बॉडी वुडन है और सरफेस मैट फिनिश है। मोटोरोला के टॉप में ग्लास मटेरियल का यूज किया गया है। दोनों में से सोनी का subwoofer ज्यादा मजबूत और टिकाऊ है और उठाने में भी भारी है, जबकि मोटोरोला का subwoofer हल्का है, ज्यादा भारी नहीं है। मोटोरोला में 8 इंच का subwoofer ड्राइवर नीचे दिए हैं, जिसे किसी तरह से प्रोटेक्ट या कवर नहीं किया गया है और बेस रिफ्लेक्स पोर्ट पीछे है। सोनी में 6.5 इंच का subwoofer है, जो मेटल की जाली से ढकी है। बेस रिफ्लेक्स पोर्ट भी सामने ही है। मोटोरोला का subwoofer wireless है तो सिर्फ़ पावर केबल दिए हैं। दोनों home theatre system के सैटेलाइट स्पीकर इस तरह से हैं। यहाँ भी मोटोरोला के सैटेलाइट स्पीकर साइज़ में सोनी के स्पीकर से बड़े हैं। दोनों ब्रांड के स्पीकर की क्वालिटी सिंपल ही है और वज़न में हल्की है और पीछे वॉल माउंटिंग के लिए पोर्ट दिए हैं। मोटोरोला के सैटेलाइट स्पीकर्स वायरलेस है तो सिर्फ़ पावर केबल दिए हैं। सोनी के स्पीकर में 25 फीट के केबल दिए हैं। मोटोरोला का soundbar मास्टर यूनिट है, जिसमें सभी connectivity ports, display, touch control panel दिए हैं और soundbar से ही सभी यूनिट वायरलेस मोड द्वारा पेयरिंग होते हैं। पेयरिंग के लिए पीछे अलग से तीन बटन दिए हैं और डीवीडी प्लेयर से कनेक्ट करने के लिए अलग से तीन पोर्ट। सोनी का मास्टर यूनिट subwoofer है और इसी में सभी connectivity port, display unit और टच कंट्रोल पैनल दिए हैं। बाकी सभी यूनिट से कनेक्ट होने के लिए पीछे कलर कॉम्बिनेशन वाले पोर्ट्स दिए हैं। दोनों के रिमोट कंट्रोलर में सारे बेसिक कंट्रोल मिल जाएँगे। सोनी का रिमोट कंट्रोलर ज़्यादा हैंडी और प्रीमियम क्वालिटी का है। मोटोरोला के साथ एक्सेसरीज के रूप में एक two RCA to aux cable और HDMI केबल है, जबकि सोनी के साथ सिर्फ़ एक ऑक्स केबल ही मिलते हैं। ओवरऑल build quality में दोनों ही home theatre system बहुत अच्छे हैं। Motorola AmphisoundX 200 वाट ज़्यादा अट्रैक्टिव प्रीमियम लुक का है, वहीं Sony H T S twenty R decent है। इन सबके अलावा दोनों home theatre system में ब्लूटूथ वर्जन 5.0 है। Motorola AmphisoundX 200 वाट का मैक्सिमम पावर आउटपुट 200 वाट है और सोनी का 400 वाट है। तो सोनी का पावर आउटपुट ज़्यादा है। अब दोनों home theatre system के यूनिट्स को आपस में कनेक्ट करते हैं और कुछ सॉन्ग प्ले करते हैं। लेफ़्ट में Motorola AmphisoundX 200 वाट और राइट में Sony H T S twenty R है। सॉन्ग बारी बारी से प्ले करेंगे।
तेरे यार बथेरे ने मेरा तू ही है बस यारा। बस यारा तेरे यार बथेरे ने मेरा तू
Actual sound quality in audio में सुनाई नहीं देगा, लेकिन थोड़ा अंदाजा हो गया होगा। दोनों home theatre system बहुत बढ़िया साउंड प्रोड्यूस करते हैं। साउंड में अच्छा बेस, डिसेंट वोकल्स और ट्रेबल्स सुनने को मिलता है और पर्याप्त लाउडनेस भी मिल जाती है। ऑडियो चैनल सेपरेशन भी ठीक ठाक है। मोटोरोला में 8 इंच का subwoofer ड्राइवर है तो सोनी में 6.5 इंच का subwoofer ड्राइवर, इसलिए मोटोरोला के subwoofer से ज्यादा डीप बेस सुनने को मिलता है, जो कमरे में रखे सामान को, जमीन को हिला देता है। इस बजट में 8 इंच का subwoofer ड्राइवर वाला home theatre system नहीं मिलते हैं। सोनी में डिसेंट बेस सुनने को मिलता है। दोनों home theatre system को अलग अलग सुनने पर दोनों का बेस डीप ही सुनाई देता है, लेकिन एक साथ कंपेयर करने पर डीपनेस में अंतर का पता चलता है। मोटोरोला का बेस बहुत डीप है, जो बहुत इम्प्रेसिव है। इतना डीप बेस सोनी के 6.5 इंच subwoofer ड्राइवर में नहीं मिलता। दोनों home theatre system में वोकल्स और ट्रेबल्स सही से सुनाई देता है। वीडियो के डायलॉग कंटेंट क्लियरली लाउड सुनाई देता है, लेकिन ट्रेबल्स थोड़े कम लगते हैं। मोटोरोला में साउंड ज्यादा क्रिस्प सुनाई देता है और हाई वॉल्यूम में भी इसकी साउंड इरिटेट नहीं करती, जबकि सोनी का साउंड सॉफ्ट मेलोडियस है। हाई वॉल्यूम में भी साउंड क्वालिटी में कोई कमी नहीं लगता। मोटोरोला में साउंड सेपरेशन ज्यादा अच्छा है, बेस, वोकल्स, ट्रेबल्स अलग अलग सुनाई देता है और ज्यादातर ऑडियो कंटेंट में बेस, वोकल्स और ट्रेबल्स एक दूसरे को डिस्टर्ब नहीं करती, लेकिन ज्यादा बेस होने के कारण ट्रेबल्स थोड़े दब से जाते हैं। लंबी soundbar के कारण स्टीरियो इफेक्ट क्लियरली आइडेंटिफाई किया जा सकता है। सोनी में ऑडियो सेपरेशन उतनी अच्छी नहीं है और soundbar की कम लंबाई के कारण स्टीरियो इफेक्ट का कम पता चलता है,
जबकि सोनी में बेस, ट्रेबल्स और वोकल्स का बैलेंस्ड साउंड मिलता है।
वैसे ट्रेबल और बेस को रिमोट कंट्रोलर के द्वारा कंट्रोल कर सकते हैं और कुछ प्रीलोडेड साउंड मोड भी मिल जाएंगे, जिससे वोकल्स में थोड़ा बहुत इम्प्रूवमेंट कर सकते हैं। मोटोरोला का 200 वाट पर्याप्त लाउड है, लेकिन सोनी के 400 वाट के जितना लाउड नहीं है। सराउंड साउंड दोनों ही home theatre system में मिल जाते हैं। मोटोरोला में डॉल्बी ऑडियो का फीचर नहीं है तो डॉल्बी वाली सराउंड साउंड नहीं मिलेगी, बल्कि पीसीएम ऑडियो वाली स्टीरियो सराउंड साउंड ही मिलती है, जिसे ज्यादातर डीवीडी प्लेयर सपोर्ट करते हैं। सोनी में डॉल्बी ऑडियो सराउंड साउंड मिल जाएंगे, जिसमें रियल 5.1 सराउंड साउंड सुनने को मिलता है। वैसे दोस्तों, ज्यादातर ऑडियो डॉल्बी वाली नहीं होती, नॉर्मल स्टीरियो साउंड ही सुनते हैं। बेस्ट ऑडियो क्वालिटी के लिए इन दोनों home theatre system में दिए HDMI ARC और ऑप्टिकल पोर्ट का यूज करें। इनके अलावा इन दोनों home theatre system में यूएसबी पोर्ट और Wireless connectivity के लिए ब्लूटूथ वर्जन 5 मिल जाएंगे और मोटोरोला में 2 आरसीए पोर्ट है तो सोनी में ऑक्स पोर्ट, और इन दोनों में Connectivity में कोई परेशानी नहीं होती है। Motorola AmphisoundX 200 वाट के soundbar मास्टर यूनिट है तो इसे बिना subwoofer और बिना सैटेलाइट स्पीकर के चला सकते हैं और इसमें लगे छह वाइड रेंज वाले स्पीकर बिना बेस के काफी लाउड साउंड प्रोड्यूस करते हैं।
थोड़ा प्यार तुमसे थोड़ा।
या सिर्फ subwoofer और soundbar को 2.1 channel home theatre system की तरह भी चला सकते हैं। ऐसा Sony HT-S20R में संभव नहीं है। Sony HT-S20R से टीवी या प्रोजेक्टर को HDMI के थ्रू कनेक्ट करें तो वह टीवी या प्रोजेक्टर डिस्प्ले यूनिट की तरह काम करता है, जो कि यूएसबी मोड से फाइल ब्राउजिंग करते समय काफी यूजफुल होता है। टच कंट्रोल्स दोनों home theatre system में दिए हैं जो सही से काम करता है और अन्य home theatre system से ज्यादा प्रीमियम फील देता है। ये दोनों home theatre system बहुत बढ़िया home theatre system है। Sound quality में दोनों बेहतरीन है। इन दोनों में से किसी एक को चुनना हो तो यह जरूर ध्यान रखें कि आप एक home theatre system से क्या चाहते हैं। अगर आपका रिक्वायरमेंट है बढ़िया Wireless home theatre system जो बहुत अच्छा साउंड प्रोड्यूस करता हो, डीप बेस देता हो, जिनमें केबल का झंझट ना हो, डीवीडी प्लेयर के साथ यूज करना चाहते हैं और प्रीमियम लुक के साथ आता हो जिसे ऑडियो लिसनिंग के साथ साथ सजावट के लिए रखना चाहते हैं, तो Motorola AmphisoundX 200 वाट आपके लिए बेस्ट ऑप्शन है। दूसरी ओर अगर आपका रिक्वायरमेंट अच्छी साउंड quality हो और बहुत ज्यादा बेस नहीं चाहिए, डॉल्बी ऑडियो वाली सराउंड साउंड मिले, लंबे केबल और कनेक्टर से कोई प्रॉब्लम नहीं, अच्छी build quality का ड्यूरेबल होने के साथ साथ सोनी जैसे बड़े ब्रांड का home theatre system रखना चाहते हैं तो Sony HT-S20R आपके लिए सूटेबल है। वैसे Wireless और वायर वाले home theatre system के बारे में खरीदने से पहले कुछ बातें भी ध्यान रखना जरूरी है। Wireless home theatre system wireless medium से कनेक्ट होते हैं, इसलिए इनमें लंबी केबल और फिजिकल कनेक्टर कनेक्शन पोर्ट नहीं होते, लेकिन सभी चारों यूनिट को पावर सप्लाई देने के लिए चार अलग-अलग जगह पर पोर्ट की जरूरत पड़ेगी ही, या फिर लंबी एक्सटेंशन बोर्ड यूज करना पड़ेगा। इसके अलावा ये सभी यूनिट आपस में पेयरिंग होती है और अक्सर Wireless कनेक्शन में या पेयरिंग में दिक्कतें आती है, जिसके कारण पेयरिंग के लिए जरूरत पड़ने पर रिसेट करना पड़ता है। दूसरी ओर वायर वाले home theatre system में लंबे केबल्स, कनेक्शन पोर्ट और कनेक्टर्स होते हैं। इन्हीं केबल से ऑडियो सिग्नल और पावर subwoofer यूनिट में से soundbar और सैटेलाइट स्पीकर को डिस्ट्रीब्यूट होते हैं, तो इसके लंबे केबल्स को हैंडल करना पड़ेगा। इनके soundbar और सैटेलाइट स्पीकर यूनिट के कनेक्टर्स और subwoofer के कनेक्शन पोर्ट अलग तरह के हैं, तो अगर कनेक्टर घिस जाए, टूट जाए या खराब हो जाए तो इनके बीच कनेक्शन कर पाना बहुत मुश्किल है। ऐसे कनेक्टर्स शायद ही मार्केट में मिले। तो कुल मिलाकर दोनों ही प्रकार के home theatre system कुछ मामलों में अच्छे हैं और कुछ मामलों में दोनों से ही कंप्रोमाइज करना पड़ेगा। उपरोक्त बातों को ध्यान में रखकर ही डिसीजन लें कि किस तरह के home theatre system आपके लिए सूटेबल है। आप इनमें से किस प्रकार के home theatre system को प्रेफर करेंगे, यह कमेंट करके जरूर बताइए और चैनल से जुड़े रहिए। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।